हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths more Pappu पर। आज हम लोग देखेंगे अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या का दूसरा नाम है रूढ़ संख्या। इससे पहले हम पार्ट वन बना दिए हैं, जो नहीं देखें उसको ज़रूर देखें, क्योंकि इससे सारा रिलेटेड बेसिक कंसेप्ट उसी पार्ट वन में दिया गया है। फिर भी हम यहाँ पे देखते हैं अभाज्य संख्या का बेसिक कंसेप्ट थोड़ा सा देखते हैं, उसके बाद देखेंगे पार्ट टू अभाज्य संख्या बनाएंगे इसी वीडियो में। आप सजेशन है मेरा कि आप इस बार इससे पहले वाला वीडियो अभाज्य संख्या का जरूर देखिए। अभाज्य संख्या, इसका एक दूसरा नाम भी है रूढ़ संख्या, इसका इंग्लिश नाम है Prime number, Prime number है ना, Prime number फेमस ये नाम है, है ना। तो आइए देखते हैं अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या का सीरीज होता है। अभाज्य संख्या का परिभाषा हम लिख देते हैं, वैसे अभाज्य संख्या का परिभाषा लिख देते हैं, वह संख्या, वह संख्या, वह संख्या जो एक एवं स्वयं से विभाजित हो अभाज्य संख्या कहलाता है, अभाज्य संख्या कहलाता है। वह संख्या जो एक और स्वयं से विभाजित हो अभाज्य संख्या कहलाता है। अब कहिएगा एक और स्वयं से विभाजित होने वाली संख्या क्या क्या है, तो कौन कौन है, आइए देखते हैं। एक और स्वयं से विभाजित होने वाले एक को छोड़कर, लेकिन एक को छोड़कर, एक को छोड़कर, है ना, एक को छोड़कर, छोड़कर, है ना। इसका मतलब क्या होता है, एक अभाज्य संख्या नहीं है, एक अभाज्य संख्या नहीं होता है। माना अभाज्य संख्या जब भी होगा एक से बड़ा होगा। तो आइए अभाज्य संख्या का सीरीज देखते हैं। ये तो परिभाषा था, अब देखेंगे अभाज्य संख्या का सीरीज। अभाज्य संख्या शुरू कहाँ से होगा? शुरू होगा आपका दो से और तीन से, दो से शुरू होके आगे की ओर बढ़ते जाएगा, दो तीन पाँच, सात। देखिए, चार अभाज्य संख्या हो गया, दो, तीन, पाँच, सात। अब इससे बढ़ते बढ़ते कहाँ तक जाएगा ये हमको भी नहीं पता है, ना किसी को पता हुआ है, ठीक है। तो हम फिलहाल एक से एक सौ तक में अभाज्य संख्या देखते हैं। एक से लेके एक सौ के बीच जितना भी अभाज्य संख्या उसको देखते हैं। एक से लेके एक सौ के बीच जितना भी अभाज्य संख्या उसको देखते हैं। शुरुआत कहाँ से होता है? दो से दो, तीन, पाँच, सात। तो परिभाषा क्या बताए थे? जो संख्या एक एवं स्वयं से विभाजित होता है वह अभाज्य संख्या कहलाता है। अब बताइए तो जैसे मान लीजिए तीन लिए, तीन लिए, तीन में एक से भाग लगेगा और तीन से भाग लगेगा, इसके अलावा और कोई संख्या है जो इसको विभाजित कर सके? नहीं है, इसलिए यह तीन एक अभाज्य संख्या हो जाएगा। उसी तरह सात में देखिए एक से भाग लगेगा और सात से भाग लगेगा, उसी तरह दो में एक से भाग लगेगा, दो से भाग लगेगा। अभाज्य संख्या का सिंपल फंडा यही है, वह संख्या जो एक और स्वयं से विभाजित होता है अभाज्य संख्या कहलाता है। और अभी हम लोग देखते हैं एक से एक सौ के बीच में अभाज्य संख्या क्या-क्या होता है। ये सब वैसे हम पिछला वीडियो पार्ट वन में बता दिए हैं, आप लोग उसको देख सकते हैं। लिखिएगा अभाज्य संख्या prime number by P K Bhagat, है ना, तो आपको पार्ट वन आ जाएगा, मेरा फोटो भी उस पर लगा हुआ है। तो आइए देखते हैं दो तीन पाँच सात, सात के बाद अभाज्य संख्या क्या हो जाएगा? ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस। चार अगला अभाज्य संख्या हो गया चार, ये चार चार आठ हो गया। उसके बाद देखते हैं उन्नीस के बाद क्या हो जाएगा? तेईस, उनतीस, इकतीस, सैंतीस, है ना, तेईस, उनतीस, इकतीस, सैंतीस। आइए चार चार आठ चार बारह हो गया है। उसके बाद हम लोग देखते हैं इकतालीस, तैंतालीस, सैंतालीस, तिरपन, चार ये अभाज्य संख्या हो गया। उसके बाद देखते हैं तिरपन के बाद क्या होता है, तिरपन के बाद उनसठ, इकसठ, सड़सठ और इकहत्तर, चार अभाज्य संख्या ये हो गया। उसके बाद देखते हैं तिहत्तर, उनासी, तिहत्तर, उनासी, तिरासी और तिरासी के बाद कौन सा अभाज्य संख्या हो जाएगा? तिहत्तर, उनासी, तिरासी, नवासी, उसके बाद एक संख्या और होता है और वो होता है संतानवे, ठीक है। अब देखिए एक से एक सौ तक में ये टोटल अभाज्य संख्या है, टोटल पच्चीस गो होता है। एक से एक पूछेगा एक से लेकर एक सौ तक में कितने अभाज्य संख्या होता है, पच्चीस। आइए गिन के बताते हैं। चार, चार आठ, चार बारह, चार सोलह, चार बीस, चार चौबीस, एक पच्चीस। इसलिए चार चार का ग्रुप बनाए हैं कि लिखने में आसान होता है और इसको याद करने में भी आसान होता है। आप लोग भी इसको चार चार के संख्या में याद कर सकते हैं। अभाज्य संख्या ज्ञात करने का दूसरा कोई तरीका नहीं है, ठीक है ना। तो सवाल पहला पूछेगा क्या, मान लीजिए पूछ देगा एक से लेके एक सौ तक में कितनी अभाज्य संख्या है, तो पच्चीस, यही पच्चीस है। कौन कौन है यहाँ से देख लीजिए। उसके बाद पूछेगा सबसे छोटा सम अभाज्य संख्या क्या है। सम अभाज्य संख्या की संख्या एक होती है जो कि एकलौता दो है। क्या है, दो है। सम अभाज्य संख्या की एक होती है जो कि एकलौता दो है। क्या है, दो। पूछेगा सबसे छोटा अभाज्य संख्या क्या होगा, तो दो होगा। सबसे छोटा विषम अभाज्य संख्या क्या होगा, तीन होगा। सबसे छोटा अभाज्य संख्या क्या हो जाएगा, फिर दो हो जाएगा। पूछेगा सम अभाज्य संख्या की संख्या कितनी है, तो एक होगा। मान लीजिए क्वेश्चन करेगा कि सम अभाज्य संख्या की संख्या कितनी होती है, ऑप्शन में दे देगा एक, ऑप्शन में दे देगा दो, ऑप्शन में दे देगा तीन, ऑप्शन में दे देगा इन्फिनाइट। बताइए कौन सा है। कहता वैसा कितने सम अभाज्य संख्या है जो कि अभाज्य होता है, वैसा कितना संख्या है सम है जो अभाज्य होता है, माने सम माने इवन नंबर। तो यहाँ से लेके यहाँ तक देखिए तो दो के अलावा और कोई सम संख्या मिल रहा है। सम कहने का मतलब वो संख्या जो दो से पूरा पूरा कट जाए, तो दो से पूरा पूरा कटने वाला केवल एक दो है और उसकी संख्या एक होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक, ठीक है। अब आइए पार्ट टू देखते हैं, आज का वीडियो का सार देखते हैं। आज के वीडियो में सबसे पहले देखेंगे, आज के वीडियो में सबसे पहले देखेंगे कि कुछ टॉपिक देख लेते हैं, जैसे कि एक से एक सौ तक में अभाज्य संख्या टोटल कितना होता है, अभी देखें पच्चीस। कितना होता है, पच्चीस। एक से एक सौ तक में पच्चीस अभाज्य संख्या होता है। एक से एक सौ पच्चीस तक में कितना अभाज्य संख्या होगा, एक से एक सौ पचास तक में कितना अभाज्य संख्या होगा, एक से एक सौ पचहत्तर तक में कितना अभाज्य संख्या होगा, एक से दो सौ तक में कितना अभाज्य संख्या होगा, ठीक है।
आइए देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक से एक सौ तक में पच्चीस होगा, एक से लेके एक सौ पच्चीस तक में तीस होगा, एक से एक सौ पचास तक में कितना हो जाएगा पैंतीस होगा, एक से एक सौ पचहत्तर तक में कितना हो जाएगा चालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा चालीस हो जाएगा। उसके बाद एक से दो शतक में कितना हो जाएगा आवास संख्या छियालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा छियालीस हो जाएगा। ठीक है, ये अभी हम लोग देख रहे हैं आभास संख्या। क्या देख रहे हैं? आभास संख्या। तो हम लोग देख चुके हैं एक से एक सौ तक में पच्चीस होता है, एक से एक सौ पच्चीस तक में तीस होता है, एक से एक सौ पचास तक में पैंतीस, एक से एक सौ पचहत्तर तक में चालीस, एक से दो सौ तक में छियालीस। कहिएगा इसको याद कैसे रखेंगे? देखिएगा इधर पच्चीस पच्चीस बढ़ रहा है, इधर पच्चीस पच्चीस बढ़ रहा है, एक सौ से बढ़ गया पच्चीस। देखिए एक सौ से एक सौ गया है, पच्चीस बढ़ा है, उसी तरह इसमें भी पच्चीस बढ़ा है, उसी तरह इसमें भी पच्चीस बढ़ा है, इसमें भी पच्चीस बढ़ा है, इसमें भी क्या बढ़ा है पाँच बढ़ा है, इधर इधर बढ़ा है पाँच, इधर बढ़ा है पाँच, सिर्फ लास्ट में बढ़ा है छः। याद कर लीजिएगा इस तरह से चार बार पाँच बार लिखिएगा, याद हो जाएगा। अब कोई सवाल उठा दे कि कोई कि एक से पचास तक कितना अभाज होगा, तो आइए उसको भी देखते हैं। अगर मान लीजिए कोई पूछ दे कि एक से लेकर पच्चीस तक कितना अभाज्य संख्या होता है तो बोलेंगे नौ। एक से लेके पचास तक कितना अभाज्य संख्या है बोलेंगे कितना पंद्रह। उसी प्रकार एक से लेके पचहत्तर तक कितना अभाज्य संख्या हम बोलेंगे इक्कीस, और एक से लेके एक सौ तक कितना अभाज्य संख्या हम बोलेंगे एक सौ। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आइए एक बार देखते हैं एक से लेके दो शतक में कितना अभाज्य संख्या होता है। देखिए पहले लिख लेंगे, एक से पच्चीस तक कितना है, एक से पचास तक कितना है, एक से पचहत्तर तक कितना है, एक से एक सौ तक कितना है, एक से एक सौ पच्चीस तक कितना है, एक से एक सौ पचास तक कितना है, एक से एक सौ पचहत्तर तक कितना है, और एक से लेके दो सौ तक कितना है। आइए देखते हैं कैसे याद होता है। देखिए जब यहाँ से यहाँ गया न, देखिए कितना कितना बड़ा है पच्चीस, सौ में पच्चीस पच्चीस बढ़ा है, पच्चीस से पचास, पचास से पचहत्तर, पचहत्तर से एक सौ, एक सौ से इधर पच्चीस पच्चीस का गैप है, तो यहाँ से यहाँ आएगा पहले तो ये आपका हो जाएगा नौ, इधर हो जाएगा पंद्रह, इधर हो जाएगा इक्कीस, इधर हो जाएगा पच्चीस। पहले इसको लिखते हैं उसके बाद समझते हैं। इधर हो जाएगा कितना तीस, है ना, इधर हो जाएगा पैंतीस, इधर हो जाएगा चालीस, इधर हो जाएगा छियालीस, ठीक है।
आइए इसको याद रखने का सिंपल तरीका है, ऊपर से तब नीचे की ओर आता है तो आपका छः छः बढ़ता है। देखिए पहला नौ, पहला तो याद रखिएगा नौ एक से पच्चीस तक, तो यहाँ से यहाँ तक आएगा तो छः बढ़ेगा, यहाँ से यहाँ तक आएगा तो छः बढ़ेगा, सिर्फ यहाँ से यहाँ आएगा तो चार बढ़ेगा। एक जगह यहाँ आप याद रखिएगा कि एक से एक से एक सौ तक में पच्चीस होता है और एक से एक से पचहत्तर तक में इक्कीस होता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा एक सौ लेके एक सौ पच्चीस गया तो इधर पाँच बढ़ा, इधर पच्चीस बढ़ा तो इधर पाँच बढ़ा, इधर भी पच्चीस बढ़ा तो इधर भी पाँच बढ़ा, और इधर भी पच्चीस बढ़ा तो इधर भी पाँच बढ़ा, और लास्ट वाला में सिर्फ कितना बढ़ता है छः, लेकिन इधर कितना बढ़ता है पच्चीस। इस बात को आप याद रखिएगा। क्या कोई दिक्कत? हमारे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। मैंने इधर पच्चीस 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 बढ़ता है तो शुरुआत में दो गो में छः छः बढ़ता है और यहाँ पे बढ़ता है इक्कीस से सीधा पच्चीस हो जाता है। उसके बाद पच्चीस से तीस आने पर यानी कि इधर पाँच बढ़ जाता है, कितना बढ़ता है पाँच, तीस से पैंतीस तो पाँच बढ़ गया, पैंतीस से चालीस पाँच बढ़ गया, चालीस से छियालीस छः बढ़ गया। इधर पच्चीस बढ़ा इधर दो गो में छः बढ़ेगा, एगो में चार बढ़ेगा, इधर तो पच्चीसे बढ़ रहा है। उसके बाद एक से एक सौ तक में पच्चीस हुआ, उसके बाद पाँच बढ़ेगा, फिर पाँच बढ़ेगा, फिर पाँच बढ़ेगा, और एक से एक सौ तो दो सौ तक में सिर्फ छः बढ़ेगा, ठीक है। किसी प्रकार का दिक्कत शायद नहीं होगा। आइए अब समझते हैं कि अभाज्य संख्या को पहचानेंगे कैसे। आखिर चार गो ऑप्शन दे देगा तो अभाज्य संख्या को पहचानेंगे कैसे। अब मेन मुद्दा आता है, यहाँ से क्वेश्चन आएगा। पहला क्वेश्चन लिखते हैं, पहला क्वेश्चन लिखते हैं, निम्न में से अभाज्य संख्या कौन सा है। निम्न में से अभाज्य संख्या कौन सा है। ऑप्शन ए में दे देगा दो सौ तिरसठ है, ऑप्शन बी में दे देगा दो सौ तैंतालीस है, दो सौ तिरपन है और दो सौ तिहत्तर है। ये पूछा गया है एनटीपीसी 2019 में, है ना, और बिहार पुलिस बिहार दरोगा में भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन इसमें पूछा गया एनटीपीसी 2019 में, ठीक है ना। तो आइए इसको हल करते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें है दो सौ तिरसठ, दो सौ तैंतालीस, दो सौ तिरपन, दो सौ तिहत्तर। तो इस चारों ऑप्शन में देख लेंगे सबसे बड़का संख्या कौन है। सबसे बड़का संख्या दो सौ तिहत्तर है। कितना है सबसे बड़का संख्या? दो सौ तिहत्तर। दो सौ तिहत्तर ऐसा कौन सा संख्या है जो पूर्ण वर्ग के बराबर आता है? तो दो सौ नवासी है। दो सौ नवासी, दो सौ नवासी के करीब है ये, यानी कि उससे छोटा है। करीब हो या छोटा हो, बराबर या बड़ा नहीं चलेगा, करीब या छोटा चलेगा। तो दो सौ नवासी से जस्ट छोटा दो सौ तिहत्तर है, इसका मतलब दो सौ नवासी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। ये पूर्ण वर्ग कितना है, कितना का होता है? सत्रह का स्क्वायर। सत्रह का स्क्वायर होता है ना, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी, दो सौ नवासी, दो सौ तिहत्तर। कहने का मतलब है इस चारों ऑप्शन में से वैसा संख्या बड़का चुनेंगे जिसके करीब या जिससे बड़ा एक पूर्ण संख्या होता है। सुने हैं दो सौ तिहत्तर चुने हैं, दो सौ तिहत्तर करीब दो सौ नवासी होता है। दो सौ नवासी किसके करीब होता है? सत्रह का पूर्ण वर्ग संख्या होता है। सत्रह का कितना किस किसका होता है? सत्रह का। अब सत्रह से छोटा सभी, सत्रह से छोटा सभी लिख लेंगे, क्या लिख लेंगे? तो अभाज्य संख्या लिख लेंगे। सत्रह से छोटा अभाज्य संख्या बताइए तो क्या होगा? दो होगा, तीन होगा, पाँच होगा, सात होगा, ग्यारह होगा, तेरह होगा। सत्रह से छोटा है ना, तो दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह। अब इसमें से देख लेंगे, इसमें से जो जो संख्या इसमें से कट जाएगा वो अभाज्य संख्या नहीं होगा, जो संख्या नहीं कटेगा वो अभाज्य संख्या हो जाएगा, ठीक है ना। आइए, दो से कट रहा है कोई भी, दो से कोनो नहीं कट रहा है, दो से कोनो नहीं कट रहा है, क्योंकि दो से कटने के लिए लास्ट में सम संख्या चाहिए या जीरो चाहिए। तीन से कट रहा, तीन से कट रहा, देखिए तीन से तीन अट्ठा चौबीस ही नहीं कट रहा, ई कट रहा, तीन अट्ठा चौबीस तीन एक कम तीन, तीन से विभाजित हो रहा है, ये अभाज्य संख्या नहीं होगा। तीन अट्ठा चौबीस ही नहीं कट रहा, तीन नौ सत्ताईस तीन एक कम तीन। चलिए ये दोनों अभाज्य संख्या नहीं होगा, नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये तीन से कट गया है, तो ये दोनों अभाज्य संख्या नहीं होगा। अब बच गया ये और ये, इसको चेक करेंगे, पाँच से, पाँच से तो कोनो नहीं कटेगा, चलिए सात से भी कोनो नहीं कटेगा, ठीक, चलिए ग्यारह से चेक कीजिए, ग्यारह से चेक कीजिएगा तो ग्यारह दूनी बाईस बच गया तीन, ग्यारह तिया तैंतीस, ये भी कट गया ग्यारह से, ग्यारह से ये भी कट गया, तो ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगा। तीन को तो छटाइएंगे, अब क्या बचा है दो सौ तिरसठ, तो यह आपका अभाज्य संख्या हो जाएगा। चार गो ऑप्शन तो कोनो एगो न एगो होगा ना हो, एगो आंसर कर दिए दो सौ तिरसठ, बाद बाकी तेरह से चेक करने का कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगा। आइए जरा हम आगे की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से अभाज्य संख्या है, फिर से क्वेश्चन वही है, निम्न में से अभाज्य संख्या चुने, चुने। ऑप्शन ए में है, ऑप्शन ए में है एक सौ तैंतालीस, ऑप्शन बी में है एक सौ तिहत्तर, ऑप्शन सी में है एक सौ तेईस, ऑप्शन डी में है दो सौ तेरह। ये भी पूछा गया है एनटीपीसी में, एनटीपीसी आरआरबी एनटीपीसी पंद्रह तीन इक्कीस शिफ्ट फर्स्ट में पूछा गया है। इसको बनाइए तो ज़रा एक मिनट का समय देते हैं, बनाइए, उसके बाद हम बनाएंगे। एक मिनट का समय दे रहे हैं, बनाइए।
बनाइए, देखिए हम जो समझाएं आप समझ पाए हैं कि नहीं। निम्न में से अभाज्य संख्या कौन सा है? एक मिनट का समय है, आधा मिनट तो बीत गया, आधा मिनट और। आइए जरा देखा जाए। अच्छा बताइए तो ऐसा कौन सा बड़ा संख्या है जो पूर्ण वर्ग के करीब आता है? बड़का संख्या तो एक सौ तिहत्तर है, एक सौ तिहत्तर किसके करीब आता है? तो एक सौ उनहत्तर के करीब आता है, ठीक है ना। एक सौ उनहत्तर किसका वर्ग होता है? एक सौ उनहत्तर का वर्ग होता है तेरह का। और तेरह से छोटका सब संख्या आवाज लिखिए, तेरह से छोटा आभाज्य संख्या क्या क्या हो जाएगा? दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह से छोटा ये हो गया। इसमें से कोनो संख्या अगर किसी से कट जाएगा, इसमें से किसी से भी अगर चारों ऑप्शन में से कोनो संख्या कट जाएगा, जो कटेगा वो अभाज्य संख्या नहीं होगा। पहले दो से तो कटेगा नहीं कोनो, क्योंकि दो से कोनो किसी का अंत में ना तो जीरो है ना तो सम संख्या है। दो से कटने के लिए संख्या के अंत में या तो जीरो होना चाहिए या सम संख्या होना चाहिए। दो से कोनो नहीं कट रहा, अब तीन से बचा है, तीन से ये नहीं कटेगा, ये नहीं कटेगा, ये तीन चौका बारह, तीन एकम तीन, ये अभाज्य संख्या नहीं होगा। क्यों? क्योंकि तीन से कट गया। तीन सत्ता इक्कीस, तीन एकम तीन, ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगा क्योंकि तीन से कट गया है। अब बच गया है ये दो को, इसको चेक करेंगे ये दोनों में से कटेगा कि नहीं। तीन से तो नहीं है कटेगा, पाँच से भी नहीं कटेगा, तीन से भी नहीं, सात से, सात दूनी चौदह नहीं कट रहा है, सात दूनी चौदह नहीं कट रहा है, तो ग्यारह से देखते हैं, ग्यारह से, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस, ये कट गया तो ऑटोमेटिक ये क्या हो जाएगा? अभाज्य संख्या। क्यों? क्योंकि तीन गो तो हमारा कट जा रहा है सबसे, तो तीन गो तो अभाज्य संख्या नहीं होगा, तो अभाज्य संख्या हमारा एक सौ तिहत्तर हो जाएगा। एक सौ तिहत्तर को दो तीन पाँच सात ग्यारह से बारी बारी से भाग दीजिएगा तो नहीं कटेगा, इसलिए हमारा एक सौ तिहत्तर अभाज्य संख्या हो जाता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
आइए क्वेश्चन है अगला, कहता है पाँच से बड़ी किंतु किंतु अठारह से छोटी सभी अभाज्य संख्याओं के योग का एक तिहाई एक तिहाई किसके वर्ग के बराबर है? किनके वर्ग के बराबर है? ऑप्शन ए में है तीन, बी में है पाँच, सी में है छः, डी में है चार। सवाल देखते हैं। कहता है पाँच से बड़ी किंतु अठारह से छोटी सभी अभाज्य संख्याओं का योग। तो पाँच से बड़ी अभाज्य संख्या लेंगे सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, अठारह से छोटी, अठारह से छोटी, अठारह से छोटी है और पाँच से बड़ी है, सभी अभाज्य संख्या का योग का योग करते हैं, योग माने सबको जोड़ते हैं, जोड़िए। सत्रह तेरह कितना हो जाएगा? तीस, तीस ग्यारह इकतालीस, इकतालीस सात अड़तालीस, अड़तालीस। योग कर लिए, योग का एक तिहाई, का एक तिहाई, का एक तिहाई। फिर से समझिए, कहता पाँच से बड़ी अठारह से छोटी अभाज्य संख्या, पाँच से बड़ी अठारह से छोटी अभाज्य संख्या के योग के योग अड़तालीस है, के योग का एक तिहाई, एक तिहाई निकालेंगे कितना हो जाएगा? सोलह। सोलह इसमें से कि, किसका वर्ग है? सोलह इसमें से किसका वर्ग है? का एक तिहाई किनके वर्ग के बराबर? तो चार के वर्ग के बराबर है, चार के वर्ग, चार का वर्ग सोलह होता है ना, तो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। तीन अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सा है? क्वेश्चन है तीन अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या बराबर व्हाट. ऑप्शन दे देते हैं, ऑप्शन दे देते हैं ए में एक सौ सात, बी में एक सौ नौ, सी में एक सौ तीन, डी में एक सौ एक। ठीक है, अब बताइए, कहता तीन अंक वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या, सब अभाज्य संख्या, सब अभाज्य संख्या क्या है? सब अभाज्य संख्या है। कहता तीन अंक, तीन अंक में सबसे छोटका संख्या कौन है? एक सौ नौ, एक सौ नौ, एक सौ सात, एक सौ तीन, एक सौ एक। एक सौ एक है ना, एक सौ एक सबसे छोटका, तो आंख मूंद के मार देंगे। तीन अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या एक सौ एक हो जाएगा। ठीक है, अब जैसे तीन अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या एक सौ एक हो जाएगा, तो उसी प्रकार से, उसी प्रकार से आपको पूछ सकता है। आइए जरा देखते हैं, आइए जरा देखते हैं। कहेगा दो अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या, दो अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या। हमको राइटिंग अच्छा से बैठता नहीं है, इसलिए आप लोग, हम बोलते भी हैं, आप लोग सुन के भी लिख सकते हैं। दो अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या ग्यारह हो जाएगा। और पूछेगा दो अंकों वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या, दो अंकों वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या क्या हो जाएगा? संतानवे हो जाएगा। तीन अंकों वाली, तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या, तीन अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या कितना हो जाएगा? एक सौ एक हो जाएगा। उसके बाद पूछेगा तीन अंकों वाली, तीन अंकों वाली अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या जो दो सौ से छोटा हो, दो सौ से जस्ट छोटा हो, दो सौ से जस्ट छोटा हो, जस्ट छोटा हो, क्या हो जाएगा? एक सौ निन्यानवे। ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है इसलिए बता दिए, वो आ गया था। तो आइए और देखते हैं। तीन अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या एक सौ एक, तीन अंकों वाली अभाज्य संख्या जो दो सौ से जस्ट छोटा हो, थोड़ा सा छोटा हो, एक सौ निन्यानवे है। दो अंक वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या संतानवे है, दो अंक वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या ग्यारह। क्वेश्चन सेटर के ऊपर दिक्कत है, मैंने डिपेंड करता है कि क्या सोच के क्वेश्चन सेट करता है। आइए एक क्वेश्चन और सेट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अभाज्य संख्या है? अभाज्य संख्या को पहचाने। हम तो ऐसे क्वेश्चन दिए अभाज्य संख्या को पहचाने, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आएगा निम्नलिखित में से कौन सा अभाज्य संख्या है। आइए ए नंबर ऑप्शन देते हैं एक सौ सात, बी नंबर देते हैं एक सौ नौ, सी नंबर देते हैं एक सौ तीन, डी नंबर देते हैं। अरे रे रे, ऑप्शन गलत हो गया भाई। तीन सौ तेईस, पाँच सौ इकहत्तर, पाँच सौ तेरह, सात सौ पंद्रह। अगर इस प्रकार का सवाल दिया हुआ रहे अगर इस प्रकार का सवाल दिया हुआ रहे, पहले मने मन देख ले कोनो संख्या कोनो से कट रहा है, देख रहे हैं पाँच है और लास्ट में पाँच है ना, ये पाँच से कट जाएगा तो ये अभाज्य संख्या नहीं होगा। अब इसको चेक करते हैं, तीन से कटेगा, तीन दो पाँच तीन आठ नहीं कटेगा, पाँच सात एक आठ नहीं कटेगा, पाँच एक आठ तीन छः तीन नौ, हाँ ये कट जाएगा, ये भी तीन से कट जाएगा, ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगा। देखिए पाँच तीन आठ एक नौ, तीन से वही संख्या करता है जिसका योगफल तीन से करता है, दो को तो छंट गया, बच गया दो गो, दो गो बच गया ना, हाँ दो गो बच गया। अब इसको चेक करते हैं तो इसमें दो गो बच गया है, पाँच सौ इकहत्तर और तीन सौ तेईस। पाँच सौ इकहत्तर के करीब पूर्ण संख्या कौन सा है, पूर्ण वर्ग संख्या कौन सा है बताइए तो छः सौ पच्चीस, इसके करीब क्या है छः सौ पच्चीस। छः सौ पच्चीस होता है किसका, पच्चीस का स्क्वायर, पच्चीस का स्क्वायर होता है ना। पच्चीस से छोटा सभी अभाज्य संख्या लिखिए, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह तेईस, ये होता है, ठीक है। आइए देखते हैं किससे करता है। दो से नहीं कटा क्योंकि सम अभाज्य संख्या नहीं है, तीन से भी नहीं कटेगा, तीन से भी नहीं कटेगा, तीन दो पाँच तीन आठ नहीं कटेगा, सात पाँच बारह एक तेरह नहीं कटेगा, पाँच से ही नहीं है कटेगा, खाली ये कटा है। सात से सात चौका अट्ठाईस, पाँच तैंतीस नहीं कटेगा, ग्यारह से ग्यारह ग्यारह से ग्यारह दूनी बाईस, दस नहीं कटेगा, तेरह से तेरह से तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस छः, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस छः बत्तीस, छः पर तीन तिरसठ, तेरह से नहीं कटेगा, सत्रह से सत्रह का सत्रह कितना बच गया इसमें, पंद्रह, पंद्रह पर तीन तिरपन, हाँ सत्रह से कट जाएगा ये, तो ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगा, आंसर हो जाएगा आपका बी पाँच सौ इकहत्तर, पाँच सौ इकहत्तर। कहने का मतलब है अगर इन सब संख्या से जो जो कट जाएगा वो अभाज्य संख्या नहीं होगा किसी से भी। मान लीजिए दो तीन पाँच सात, इसमें से कोनो संख्या, कोनो अभाज्य संख्या से इसमें से जो जो कट जाएगा वो अभाज्य संख्या नहीं होगा। जैसे देखिए पाँच से कट रहा तो ये अभाज्य संख्या नहीं होगा, ये तीन से कट रहा है ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगा, ये कट रहा है सत्रह से तो ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगा। पाँच सौ इकहत्तर में सबसे भाग दीजिए बारी बारी से, किसी से नहीं कटेगा, इसलिए ये अभाज्य संख्या हो जाएगा। अभाज्य संख्या पहचानने का सिर्फ और सिर्फ एक यही तरीका है। ये यदि आप एक्सपर्ट है, आपका बेसिक ठीक है, तो आप मने मन भागा कीजिए कौन तीन से कट रहा है, कौन पाँच से कट रहा है, कौन ग्यारह से कट रहा है, आप मन में भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। कोशिश कीजिए मन में कैलकुलेशन करने का यदि आपका बेसिक ठीक है तो। आइए उसके बाद एक और देखते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है निम्न में से, निम्न में से संयुक्त माने होता भाज संख्या, संख्या कौन सा नहीं है। अब कहता है निम्न में से संयुक्त माने भाज्य संख्या कौन सा नहीं है। भाज्य संख्या वह संख्या होता है जिसका, जिसको कम से कम काटने वाला तीन संख्या हो तो वो भाज्य संख्या हो जाएगा। माने संयुक्त माने भाज्य संख्या कौन सा नहीं है, मतलब अभाज्य संख्या कौन सा है। अरे।